आज हम पढ़ेंगे कुछ थोड़ा सा मैथमेटिकल। आज हम करेंगे थोड़ा मैथमेटिकल कि कौन से कौन से ऐसे प्लॉट होते हैं जो प्लॉट हमारे को लेने चाहिए तो हम और ये कंस्ट्रक्शन के लिए पर्याप्त होते हैं और लेने से हमें फायदा होता है, हमारी Income expenditure ratio उसके ऊपर हम कैलकुलेट कैसे कर सकते हैं। तो Income expenditure ratio calculate करना है और प्लॉट का शेप एंड साइज से हमें ये निकालना सीखना है कि प्लॉट हमारे लिए ये उपयोगी रहेगा, फायदेमंद रहेगा या खर्चीला रहेगा। ठीक है, इस चीज को आज हम निकालना सीखेंगे। वैसे तो एक रूल के अनुसार कोई भी प्लॉट सबसे अच्छा प्लॉट होता है स्क्वायर कैटेगरी का। Square plot is always best plot is being considered, but फिर भी अब ये बात हुई तो स्क्वायर हमें मिलता नहीं है, लेकिन अब प्रोपोर्शन निकालना पड़ता है, तो हम कैसे निकालेंगे प्रोपोर्शनेट की बेस्ट कैसा आएगा। अब साथ साथ आप इसको एक्टिविटी को करेंगे, पेन पेंसिल से अपने कॉपी में करेंगे साथ में। अब हमारे पास एक प्लॉट है, ठीक है, वो एक प्लॉट, कोई भी एक प्लॉट नहीं तो उसका एक जो एरिया होता है, एरिया होता है लेंथ इंटू विड्थ, यानी कि लंबाई चौड़ाई को गुणा कर देते हैं तो एरिया आ जाता है। ठीक बात ऐसे ही होता है, लंबाई चौड़ाई को गुणा किया तो एरिया आता है। अब एक प्लॉट है, उसका हमें लंबाई भी नहीं पता और चौड़ाई भी नहीं पता, तो हम ये मानते हैं चलो शुरुआत में कि एक प्लॉट हमें ये पता है कि प्लॉट का total area suppose square 100 square feet का एरिया है, हमें ये पता, हमें ये नहीं पता कि लंबाई कितनी चौड़ाई कितनी, तो उसको निकालते हैं। हमने माना x इसकी लंबाई है और x.5 उसकी चौड़ाई है, x उसकी चौड़ाई है और x.1.5 उसकी लंबाई। हमने माना 100 स्क्वायर का एरिया है, L length into width is equal to area का फॉर्मूला है। ठीक है जी। अब हमने माना x is equal to b यानी कि विड्थ और 1.5x equal to length. ठीक है, ये हमने लिखा। हमारे को ये पता है कि area is equal to L into B, तो यानी कि L A क्या है, x into multiply 1.5x is equal to 100। Area 100 square feet का है, ये ऊपर लिखा हुआ है। तो हमने इस वाले को, आप इस बात को समझ सकते हैं ऐसे कि L जो L है वो है 1.5x, तो मैंने 1.5x L लिखा, गुणा किया मल्टीप्लाई B जो है x है तो मैंने यहाँ पे x लिखा, is equal to area जो है 100 है तो मैंने यहाँ पे 100 लिखा। अब मैंने इसको सॉल्व किया तो ये हो गया, ये क्या हो गया 1.5x का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो होल स्क्वायर लिखा नहीं आएगा तो मैं इसको यहाँ पे ऐसे लिख रहा हूँ, होल स्क्वायर टू 100, 100 को स्क्वायर हो जाएगा ये। अब ये 100 का अंडर रूट निकालना है, अंडर रूट ऑफ 100 या 100 का अंडर रूट, इसकी इक्वेशन को सॉल्व करना है हमें। हमें इक्वेशन सॉल्व करने के लिए क्या करेंगे, x को यहीं छोड़ देंगे, x whole square छोड़ दिया यहीं पे हमने, 100 डिवाइड बाई 1.5 किया तो ये आया कितना, ये आ जाएगा 1.5, 66 आ जाएगा, 66 आ जाएगा। आप कैलकुलेट करके देखना ये आ जाएगा। अब x is equal to 66.66 is equal to 66.66 का अंडर रूट निकालेंगे तो ये आएगा 8164। अब अगर एक x जो है 8.164 आया, दूसरा x जो आएगा, दूसरा x जो है 1.5 है, तो 1x equal to 8.64, then other x equal to 8.164 by 1.5 is equal to ये इतना आएगा, is equal to 12.24 आएगा। हाँ, the area is equal to जो हमारा ये एरिया आया था, जो दोनों एक्स की जो वैल्यू आई, वो दोनों एक्स की वैल्यू आई, एक एक्स की या एरिया की जगह पे हम लिखते हैं ऐसे L is equal to 12.4 और width is equal to 8.164, right.
अब now, मतलब now the another thing is that perimeter. Perimeter हमारे को पता है, पेरीमीटर होता है 2 length plus width is equal to perimeter. Now perimeter is equal to 2, length कितनी आई, लेंथ आई 12.24 plus 8.164, right, is equal to P equal to 2 multiply by 20 point ये आएगा 20 point करीब 4. Now the perimeter is equal to 40.8 perimeter. यहाँ तक ये इक्वेशन बनी है ये हमने। Now the condition is, जब भी पेरीमीटर 40 होगा is best situation, because this will be the least expense while construction. UNS. As the perimeter it goes up, cost of will increase. ठीक है, ये यहाँ तक की कंडीशन, यहाँ तक की कंडीशन सबको क्लियर। अब इसको देखो, उसके बाद फिर आगे वाली कंडीशंस करते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे मैं एक लिखता हूँ बीच में जगह बना के, कि मैंने आपको दिया ये x is to x 1.5x है, तो पैरामीटर आया हमारा 40.8। इसी मेथड से अगर x is to 2x करते हैं तो जो पैरामीटर की रेशियो आएगी वो आएगी 42.42। कैलकुलेट कर देखें। इसी फॉर्मूले से अगर x is to 3x करते हैं तो जो रेशियो आएगी वो आएगी 46 पेरीमीटर जो आएगा वो 46.17 आएगा। इसी फॉर्मूले से x is to 5x करते हैं अगर हम, तो जो पेरीमीटर आएगा वो आएगा 53.66। This indicates कि ये जो इंडिकेशन देता है, ये इंडिकेशन देता है जितना ज्यादा दोनों की रेशियो में डिफरेंसेस होगा उतनी ज्यादा कॉस्ट ऑफ कंस्ट्रक्शन आएगी। बेस्ट पेरीमीटर 40 पे आता है, 40 अगर आ जाता है तो that's a perfect square, that is a perfect square and the perfect square के केस में the cost of construction is always less. तो ये भूमि की सिलेक्शन, लैंड सिलेक्शन की एक वन ऑफ the point कि अगर किसी को आप किसी का पॉइंट ये आता है जी हमें लंबाई में कितना लंबाई में प्लॉट लेना चाहिए, कितना चौड़ाई में प्लॉट लेना चाहिए, तो उसका पेरीमीटर कितना आ रहा है ये इंपॉर्टेंट है। जितना पेरीमीटर कम आएगा और ये 40 के करीब आएगा तो बेस्ट कंडीशंस में आएगा, और 40 जो पेरीमीटर है वो परफेक्ट स्क्वायर का पेरीमीटर है, परफेक्ट स्क्वायर का। अब दो चीज में है, अगर प्लॉट में बहुत ज्यादा मतलब चार कॉर्नर तो सभी प्लॉट के होते हैं, लेकिन अगर प्लॉट में बहुत ज्यादा कॉर्नर्स निकल रहे हैं तो जितने कॉर्नर होते हैं वो 90 डिग्री की जब कॉर्नर बनते हैं तो वो 90 डिग्री के कॉर्नर दर्शाते हैं मंगल को, क्योंकि कॉर्नर जो होता है एज होता है और एज जो होती है वो फायर होती है। 90 डिग्री की जब कॉर्नर होता है वो फायर को रिप्रेजेंट करता है और 90 मंगल को दर्शाता है। मंगल <coughs> तो जितने ज्यादा कॉर्नर होंगे उतना वो मकान मंगल को मतलब उसको इंडिकेट करेगा। अब कॉर्नर अगर राउंड होते हैं तो राउंड कॉर्नर रिप्रेजेंट करता है शुक्र को, राउंड कॉर्नर रिप्रेजेंट करते हैं शुक्र को। अगर कॉर्नर है और कॉर्नर राउंड है तो वो मकान शुक्र को रिप्रेजेंट करेगा, वो मकान शुक्र को रिप्रेजेंट करेगा। ठीक है, यहाँ तक कि ये रेशियो क्लियर है? किसी को इस रेशियो पर डाउट, कोई क्वेश्चन, कोई क्वेरी?
सर ये जो 1.5 हम लोगों ने लिया है, that is we have assume के 1.5 है।
ये अज्यूम किया, ये तो हमें कैलकुलेशन इसलिए अज्यूम किया है, करेक्ट। जैसे 1.5 के बाद 2 भी लिखा, 3 भी लिखा, 5 भी लिखा, ये तो अज्यूम किया हमने इस पे यहाँ पे।
व्हाटएवर कुछ भी हो सकता है उसकी वैल्यू।
हाँ, कुछ भी हो सकता है ना वो तो, मतलब it could be 1.4, it could be 2.7, it could be anything. That's a ratio between the length and the width. It's a ratio between the length and the width कि उसकी दोनों की रेशियो कितनी है। ठीक है, is anybody have any other query on this? अगर ये क्लियर है तो उसको आप स्क्रीनशॉट लेके रख लें, स्क्रीनशॉट ले लें।
Right. Now coming to the income versus expenditure. Anil ji आपको क्लियर है ये बात? अब जितना ज्यादा हम लेंथ और विड्थ की अबनॉर्मल रेशियो पे काम करेंगे उतनी हमारे घर की कंस्ट्रक्शन कॉस्ट या मटेरियल कॉस्ट ज्यादा आएगी। जितनी हम स्क्वायर कैटेगरी के प्लॉट पे काम करेंगे उतनी हमारी cost of material will be less. ठीक। Now coming to the next, expense versus income. Now expense versus income, expense versus income को निकालने के लिए यहाँ पे मैं लिखता हूँ income expense, EXPENDI, ठीक है। अब इसको निकालने के लिए हमारे पास कुछ फॉर्मूले हमारे को निकालने पड़ेंगे। इनकम लेते हैं हम, income is equal to area divide by 8, ठीक है। The remainder will be the indicator of income. The remainder, REMAIND, remainder will be the indicator of income. ठीक है। N expenditure, expenditure की रेशियो होती है nakshatra number divide by 8. This again the remainder will be the indicator of expense. The ratio of income versus expense is to be positive. If it is negative, indicates the land have more expense than income. ठीक है जी, यहाँ तक क्लियर ये बात? अब हम इसको निकालते हैं। यहाँ तक ये बात clear? Area divide by 8, area divide by 8 कैसे निकालेंगे? एरिया हमें पता ही है एरिया कितना है। जैसे हमने ये वाला लिया, हमने कोई एक फ्लैट का एरिया ले लेते हैं, let's take some area, कोई रफ एरिया कुछ भी ले लेते हैं। जैसे एरिया equal to, suppose करो एरिया हमने ले लिया 1700 स्क्वायर फीट का ले लिया, 1700 कारपेट एरिया लेंगे हम इसमें, ये ध्यान रखिएगा कारपेट एरिया। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ कारपेट एरिया, एरिया यहाँ मैं लिख देता हूँ area equal to carpet area, CARP carpet area, 1700 square feet का ये कारपेट एरिया हमने ले लिया। अब एरिया इनकम का क्या फॉर्मूला है? इनकम का फॉर्मूला एरिया डिवाइड बाई 8। बताएगा रिमाइंडर कितना आएगा please? Can somebody tell remainder?
Sir 2 आएगा।
2 remainder आएगा,
2
215.5,
कितना आएगा रिमाइंडर? सॉरी
2 2।
215.5।
नहीं नहीं नहीं, you are taking the quotient. Remainder में जो बचा है वो लेना है। Yes sir.
जी, रिमाइंडर चाहिए मेरे को।
4 आएगा ना? 4 आएगा।
Remainder
4 आएगा, 4 रिमाइंडर,
4 है सर, 4 आया।
4।
4 4।
Yes sir, 4 आएगा, सॉरी।
4 is the remainder. Okay जी, 4। अब मेरे को चाहिए nakshatra number divide by 8 is equal to expenditure. अब यहाँ पे एक्सपेंस का फॉर्मूला है मेरा nakshatra number divide by 8। Now for that I need to have the nakshatra number first. और नक्षत्र नंबर का formula is equal to area multiply by 8 divide by 27. Area multiply by 8 divided by 27 is equal to nakshatra number. Now in our case area kitna hai? Area is 1724 multiply by 8 multiply by 8 divide by 27. का रिमाइंडर कितना आया? The remainder is nakshatra number. Remainder is nakshatra number. Can somebody tell please what is the remainder? Remainder कितना आएगा इसका?
रिमाइंडर आएगा
22.
22। Now the nakshatra number is 22, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ 22, ठीक है जी। अब अगर मेरा नक्षत्र नंबर 22 आ गया तो मेरे एक्सपेंस रेशियो आ जाएगी। एक्सपेंस रेशियो में मुझे 22 डिवाइड बाई 8 करना है तो मेरी एक्सपेंस रेशियो आ जाएगी। Can somebody tell what is the expense ratio then?
It's 4:2.6.
6।
Oh, my income is less than expense, so it is negative. Can you check?
No sir, income is more na, 4 आ गया ना.
तो ज़्यादा कैसे हुई madam?
Remainder is 4 for income, right?
हाँ, तो what is the expense ratio का रिमाइंडर?
Expense 2.6.
6 बोला, 2.6 बोला?
2.6.
0.6 sir, 22/8 का 2.6 आएगा ना?
2.6 sir.
अरे मैडम एक मिनट को, रिमाइंडर 6 आएगा,
It's less.
6 आएगा, 6 सर, रिमाइंडर 6।
8 दूनी 16, 6 तो बचा,
रिमाइंडर चाहिए ना।
6 आएगा, 6।
ओके ओके, रिमाइंडर चाहिए। अच्छा, पॉइंट में नंबर नहीं।
अच्छा 6 आएगा remainder. Okay okay, fine fine, sorry yeah.
right? 8 दूनी 16, 6 बचेगा 22 में से,
हाँ 6 बज गए. ओके
तो रिमाइंडर is more.
हाँ
एक्सपेंस रेशियो में expense is more than the, so the plot area is negative for me in terms of this expense.
तो 4 6.
यहाँ तक ठीक है, ये बात क्लियर हुई है? ये आप किसी का भी निकाल सकते हो, अपना भी निकाल सकते हो, ठीक है,
या
ओके। अब यहाँ पे वर्ड ऑफ कॉशन क्या है? अब नक्षत्र पता है सबको, नक्षत्र का जो सेट ऑफ 3 नक्षत्र, उनका नक्षत्र नंबर सबको पता है।
सबको पता है नक्षत्र, सेट ऑफ 3 नक्षत्र का नक्षत्र नंबर्स?
यस।
157 वो सर
हाँ, मतलब एक वाला 3 3 7 3 5 7 जो नेगेटिव है, उसके अलावा बाकी पॉजिटिव है, ठीक है।
157
अब जो 22 है वो कौन से दायरे में आएगा?
एक बार फिर से बताइए सब नक्षत्रों का क्या?
ओके, 27 नक्षत्र होता है, ये बात सबको पता है?
जी सर।
27 नक्षत्र कौन कौन से होते हैं ये बात पता है?
हाँ पता है।
ठीक है, तो 27 नक्षत्रों को आप लाइन अप करोगे, एक लिखोगे आप, एक 9 की लाइन, फिर 9 की लाइन, फिर 9 की लाइन, 3 लाइन में 9 लिखे, सेट ऑफ नक्षत्र बन गए ना।
जी जी। हाँ वो।
The first Of नक्षत्र इज जन्म नक्षत्र, सेकंड सेट ऑफ नक्षत्र is equal, फिर विपत, फिर शेम, पतियारी, साधक, वध, मित्र, अति मित्र।
ji. हाँ।
ये ऐसी होता है ना नक्षत्र का सेट, is that right?
ताराबल। ताराबल। या।
अब उसके अंदर जो 22 नंबर का नक्षत्र होगा वो कौन से सेट होगा?
जी।
सर शुक्र के सेट में
22 नंबर कहाँ आएगा? I am asking 22 number कहाँ आएगा?
22 नंबर।
जन्म के बाद संपत आता है ना, तो सर संपत में आएगा शायद पहला, अगर मेरे ख्याल से
9 दूनी 18।
सेकंड लाइन में आएगा ना 22 नंबर का।
फोर्थ नक्षत्र आएगा, नहीं फोर्थ तारा आएगा।
थर्ड।
सेकंड लाइन में आएगा, ये बात ठीक है।
फोर्थ आएगा, फोर्थ आएगा सर, फोर्थ आएगा।
फोर्थ से मतलब शेम
हाँ शेम आ गया सर।
नहीं, रीचेक करो।
जन्म संपत विपत सेम सेम आएगा।
अच्छा चलो मैं एक, हाँ
सेम आएगा। सेम आएगा।
नहीं,
सर विपद आएगा।
हाँ
विपद आएगा।
संपत विपत शेम,
विपत आएगा, अच्छा, और
कैसे आएगा सब? 9 दूनी 18 चले गए, बाकी के 4 बचे।
सर क्षेम आएगा,
शेम आएगा,
क्षेम आएगा।
4।
सेम आएगा।
सर शेम ही तो आएगा।
ये जो गिनना हैगा ये गिनेंगे आप आपके अपने नक्षत्र से,
जी
आपके अपने नक्षत्र से गिनेंगे। आपका नक्षत्र जो भी नक्षत्र आपका है, आपके चार्ट में आपका जो भी नक्षत्र है वो नक्षत्र का कोई नंबर होगा, मतलब रनिंग में। जैसे आपका सपोज करो आपने बोला मेरा कृतिका नक्षत्र है फॉर एग्जाम्पल,
जी।
थर्ड,
तो कृतिका नक्षत्र कौन सा नंबर हुआ?
3, तीसरा।
थर्ड नंबर सर, 3 नंबर।
थर्ड 3।
कृतिका नक्षत्र कौन सा नंबर हुआ?
Third number.
Sir 3 Number.
3 number.
तो तीसरे नंबर से आप जब गिनोगे तो आपको ये पता चलेगा कि आपका जो नक्षत्र है वो कौन से नंबर पे आ रहा है, नंबर कहाँ पे आ रहा है।
19, 19,
मैं एक बार लगा दूँ, एक मिनट,
9। 3 को गिनना है या छोड़ देना है सर?
तीन को गिन के करेंगे मैडम काम।
3 को गिन।
एक मैं एक एग्जांपल लेता हूँ उनको। एक ये चार्ट विजिबल है आप सबको?
Yes sir,
chart visible है। अब आप इस चार्ट पे किसी का कृतिका नक्षत्र है, किसी का मान लो, चलो कोई एक व्यक्ति अपना नक्षत्र बताओ, अपना राइट नक्षत्र बताओ कोई भी एक।
yes sir.
रूहा पुष्य।
आगे।
पुष्या, चलो पुष्या लेते हैं। पुष्या कहाँ है? पुष्या नक्षत्र ये आ गया, ठीक है, this is पुष्या नक्षत्र। यहां से अब हम गिनेंगे 22। 22 कहाँ पे आएगा? Let us see. ये पुष्या नक्षत्र है, ये पुष्या नक्षत्र की टेबल है, जन्म ये पुष्या नक्षत्र, इसमें यहाँ पे पुष्य नक्षत्र ये रहा
हाथ हो जाएगी गंदे। अरे हाथ हो जाएंगे यार, काम नहीं लिख पढ़ नहीं पाऊंगा, ये ले ले।
है, ये पुष्य नक्षत्र।
अरे नहीं, हाथ गंदे हो जाएंगे,
नक्षत्र का जो मैट्रिक्स है इसमें जन्म नक्षत्र ये यहाँ पे आया, इसके बाद 1, ये 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, फिर 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, फिर ये 19, 20, ये 21, ये 22, ये आया शेम।
लिख नहीं पाऊंगा।
ठीक है, ये शेम इसके लिए पॉजिटिव आया तो ये ठीक है, शेम पॉजिटिव आ गया इसके लिए तो ठीक है। अब अगर ये शेम की जगह पे कोई पतियारी आ जाता या विपत आ जाता या वध आ जाता तो ये नक्षत्र नंबर इस व्यक्ति के लिए चाहे एक्सपेंस रेशियो पॉजिटिव भी होती तब भी ये नेगेटिव इसको कहलाता, इसके लिए ये पॉजिटिव एस्पेक्ट नहीं देता। ठीक है, ये इसका यहाँ पे मतलब था कहने का। बात क्लियर?
सर जन्म जन्म नक्षत्र से 22 नंबर नक्षत्र देखना है।
हाँ, जन्म से 22 देखेंगे, जन्म नक्षत्र से।
ठीक है, ठीक।
ठीक है, right. I am putting this screen back. ये यहाँ पे बात क्लियर हुई है वाली, ये इनकम वर्सेस एक्सपेंडिचर रेशियो को निकालने का तरीका क्लियर हुआ? Is this clear?
ये तो फिक्स फार्मूला है ना साहब,
हाँ या ना? हाँ
ये फार्मूला तो फिक्स फार्मूला है ना
हाँ, ये फॉर्मूले फिक्स्ड है, आप लिख लें, इसका स्क्रीनशॉट ले लें,
जी।
ये स्क्रीनशॉट ले लें। इसके बाद जो मैंने आपको ये नक्षत्र का नंबर का वो बताया, ये भी आप लिख लें,
अच्छा
ठीक है, मतलब वर्किंग में लिख लें ये आप।
जी
<coughs> ये दो चीज क्लियर। अभी चले नेक्स्ट।
जी।